नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। राहुल गांधी ने कहा, वित्त मंत्री जी मेरे सवालों से मत डरिए, जवाब देना आपकी जिम्मेदारी है। जी हां, कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने मीडिया में आई एक खबर का हवाला देते हुए सोमवार को कहा कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण को उनके प्रश्नों से डरना नहीं चाहिए तथा देश के युवाओं की तरफ से पूछे गए सवालों का जवाब देना उनकी जिम्मेदारी है। राहुल गांधी ने ट्वीट कर कहा कि वित्त मंत्री जी मेरे सवालों से मत डरिए, मैं यह सवाल देश के युवाओं की ओर से पूछ रहा हूँ जिसका जवाब देना आपकी जिम्मेदारी है। उन्होंने दावा किया कि देश के युवाओं को रोजगार की जरूरत है और आपकी सरकार उन्हें रोजगार देने में बुरी तरह नाकाम साबित हुई है। कांग्रेस नेता ने एक हिंदी दैनिक में प्रकाशित वित्त मंत्री के साक्षात्कार के उस अंश का हवाला दिया जिसके मुताबिक उन्होंने नौकरियों से जुड़े सवाल पर कहा कि वह कोई आंकड़ा नहीं देना चाहती क्योंकि बाद में राहुल गांधी पूछेंगे कि एक करोड़ नौकरियों का क्या हुआ। उच्चतम न्यायालय ने कहा, सबरीमला मंदिर में महिलाओं के प्रवेश के मुद्दे पर चर्चा नहीं। जी हां, उच्चतम न्यायालय ने विभिन्न धर्मों में महिलाओं के खिलाफ भेदभाव के मामले से निपटने के संबंध में चर्चा के मुद्दे को तय करने की प्रक्रिया सोमवार को शुरू की और स्पष्ट किया कि वह केरल के सबरीमला मंदिर में सभी आयु वर्ग की महिलाओं के प्रवेश के मामले पर चर्चा नहीं कर रहा। प्रधान न्यायाधीश एस ए बोबड़े की अध्यक्षता में नौ न्यायाधीशों की पीठ ने कहा कि वह मामले में तय किए गए कानूनी प्रश्नों और समय सीमा के बारे में पक्षों को 6 फरवरी को सूचना देगी। पीठ इस मुद्दे पर भी गौर करेगी कि क्या पुनर्विचार के लिए विषय को बड़ी पीठ को सौंपा जा सकता है। वरिष्ठ अधिवक्ताओं ने तर्क दिया कि पुनर्विचार के मामले में संभावनाएं बहुत सीमित होती हैं और अदालत बस इतना देख सकती है कि समीक्षा के तहत फैसले में कोई स्पष्ट गलती है या नहीं। लोकसभा में विपक्ष से बोले भाजपा सांसद, कहा जय श्री राम के नारे लगाओ सारे पाप धुल जाएंगे। जी हां, लोकसभा में बजट सत्र के दौरान राष्ट्रपति के अभिभाषण पर चर्चा की शुरुआत करते हुए भाजपा सांसद प्रवेश वर्मा ने विपक्ष से जय श्री राम के नारे लगाने को कहा। उन्होंने कहा कि देश में राम का नाम लेना सांप्रदायिक हो गया है। हम दिल्ली चुनाव में राहुल गांधी को मिस कर रहे हैं। उन्होंने विपक्ष की तरफ इशारा करते हुए कहा कि बोलो जय श्री राम। इस पर भाजपा सांसदों ने जोर से जय श्री राम का नारा भी लगाया। उन्होंने कहा कि राम कोई धर्म नहीं बल्कि हमारी संस्कृति है। उन्होंने उंगली दिखाते हुए कहा कि बोलो जय श्री राम, दादा बोलो मुंह से जय श्री राम, सारे पाप धुल जाएंगे। उन्होंने आगे कहा कि मैं देश को बताना चाहता हूं कि ये राजीव फिरोज खान की सरकार नहीं है, ये narendra modi की सरकार है। हम सीएए को कभी वापस नहीं लेंगे।
अब स्टालिन की डीएमके के लिए चुनावी रणनीति बनाएंगे प्रशांत किशोर। जी हां, जदयू से निष्कासित चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर अब तमिलनाडु के एमके स्टालिन की डीएमके पार्टी के लिए चुनावी रणनीति बनाएंगे। राज्य में 2021 में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। राज्य में पिछले करीब एक दशक से विपक्ष में बैठ रही डीएमके ने प्रशांत किशोर के इंडियन पॉलिटिकल एक्शन कमेटी यानी आईपैक के साथ करार का ऐलान किया है। डीएमके प्रमुख एमके स्टालिन ने ट्विटर पर इसकी विधिवत घोषणा की। उन्होंने लिखा कि मुझे इस बात को साझा करते हुए काफ़ी खुशी हो रही है कि तमिलनाडु के कई प्रतिभाशाली और वैचारिक समानता वाले युवा पेशेवर आईपैक के बैनर तले 2021 चुनाव के लिए हमारे साथ काम करेंगे और ये तमिलनाडु के पुराने गौरव को फिर लाने की रणनीति में हमारी मदद करेंगे। इसके जवाब में आईपैक ने भी ट्वीट किया कि धन्यवाद थिरु एम के स्टालिन यह मौका देने के लिए। आईपैक की तमिलनाडु टीम डीएमके के साथ काम करने को लेकर काफ़ी उत्साहित है और 2021 चुनाव में उसकी जीत सुनिश्चित करने के लिए काम करेगी। संजय राउत ने कहा, संकल्प और विश्वास का विषय है अयोध्या दौरा, कोई राजनीतिक मसला नहीं। जी हां, महाराष्ट्र के सीएम और शिवसेना के चीफ उद्धव ठाकरे सत्ता में 100 दिन पूरे होने पर 7 मार्च को अयोध्या जाएंगे। शिवसेना नेता संजय राउत ने इस संबंध में ट्विटर पर जानकारी दी है। नवोदय टाइम्स पर छपी खबर के मुताबिक शिवसेना नेता संजय राउत ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि अयोध्या में जश्न 7 मार्च 2020। संजय राउत ने प्रेस वालों से बातचीत करते हुए कहा कि महाराष्ट्र विकास अघाड़ी सरकार के चीफ उद्धव ठाकरे अयोध्या में रामलला की प्रार्थना करेंगे और सरयू के तट पर आरती करेंगे। सीएम सत्ता में 100 दिन पूरे होने पर अयोध्या जाएंगे। इस मौके पर देश भर के हजारों शिवसैनिक वहां मौजूद रहेंगे। यह यात्रा संकल्प और विश्वास का विषय है और कोई सियासी कोण नहीं है।